है है हेलो गाइस वेलकम टो आवर चैनल एसस्टी गेमिंग और भाई आज हम फिर से एक नया वाला फ्रेज वीडियो लेकर हाजिर हो गए और जैसे के आप सभी लोगों को पता है मैं हर तिन एक फ्रेज वीडियो डालता हूं और जो जो एडवन सर्वर का है जो चीज अभी हमड़े सर्वर में आ भी नहीं है और कल भी मैंने एक वीडियो डाला था आप जाके देख सकते हैं मेरे चैनल में हैं जो इंक्यूबेटर के बारे में हैं और बहुत-बहुत जो एडवन सर्वर में चीज आ चुका है अभी तक हमरे सर्वर में आ भी नहीं रहा है तो उस छीज में दिखाने वाला हूँ वो भाई किसी ने भी आपको नहीं दिखाया होगा क्योंकि भाई आज ना हर एक गन का स्कीन आने वाला है जो जो अभी तक free fire में आवी नहीं चुका है और भाई सभी गन का legendary और normal स्कीन आने वाला है बट जो जो गन का लेजंडरी स्कीन आ रहा चुका है न एडवन सर्वर में भाई आप देख ले और देखी सकते है पहले वाले गन जो है कॉट का जो यूजी गन आया था कुछ दिन पहले जो टोकेन से खड़िदना पड़ता था और गोल्ड में भी एविलबल है तो भाई आप हैं सभी बंदे लेंगे और मुझे पता है और अब आप लेट भी डेख सकते हैं रेंज हैं और मैगेजिन भी है और उसकway गन का चिन जो अभी तक फ्रीफायर में एक इंसकर त्प साहब से के रेंज ही प्लस है और यह बाई जो लेट्रेंग हैं आब सबी इकर करते हैं और इसके बाद भाई देखी सकते हैं उट पिकर का लेजेंडरी स्कीन अभी तक फ्लिपर में आया भी नहीं है भाई उपी उपी जस्ट उपी भाई ब्लू वाला स्कीन है और मुझे आपको पताई होगा मुझे ब्लू वाला हर चीज़ पसंद है भाई बहुत उपी लगदा जो लेजेंडरी स्कीन आया था कुछ दिन पहले और यह सब तो नयना गन है अभी नॉर्मल स्कीन क्यों दे रहे हो यार अभी तो लेजेंडरी स्कीन डालना पड़ेगा तभी तो यह सारे गन फेमस होगा तो भाई स्टोर में यह वाला गन आ सकता है और मुझे नहीं पता बट भाई आ सकता है रेट ओफ फायर और रिलोट स्पीट प्लास है और इसके बाद जो गन आने वाला है मैक भाई मैक 7 का बहुत जैड़ेला स्कीन आ चुका है और आप सभी को पता है अभी रैंक मैच में या पर जो भी मैच आप खेलते हो सभी मैच में भाई यह आप बहुत कुछ कबड़ी है कि लेजंडरी स्कीन आने वाला है मैक 7 का बाई कतेज़एर वाली स्कीन और इसके बाद भाई एम 14 यानि की एम 14 जो नया वाला स्कीन है यह नॉर्मल स्कीन है और इस स्टोर में अवेलेबल हो सकता है यह फिर कोई विड में भी आ सकता है बट यह तो कंफर्म है यह आएगा और अभी तक हमरे यह आपर नहीं है और इसके बाद वाई इसके बाद यह वाला जो गन है कोई बंदा यूज भी नहीं करता है इसलिए इस गन का मुझे नहीं बता वाई कि गोल्ड में भी आ सकता है या फिर कोई इवेंट में जो की फ् में हेट-sort भी लग जाते है और इसको बैट मेंस इसकी myśler डबल हो जाती है यह इनकि बैट कर मारना पड़ता और इसके बाद भाई एसके बाद यह वाला जो सकार का स्केन है यह भी नॉनम से और यह बाला स्कीन भी बहुत अच्छा है और इसके इसका आप सभी को पता है सभी बंदे डॉबल रेट ओफ फायर वाला स्कीन ही पसंद करते हैं और इसके सभी चलाते हैं अभी वीडियो पसंद आए तो ज़रूर लाइक करना सस्क्राइब करके बेल आइकन आल पर सेट क लोगाई चलो आज के लिए इतना है हम जल्द मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में ओके टाटा जय हुद